Namskar Dosto, जय श्री राम। कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel The Nationalist Media में आप सभी का स्वागत है। बहुत सी बच्चियां, बहुत सी बेटियां, बहुत सी महिलाएं ऐसी हैं जो ये जान चुकी हैं कि उनका अब्दुल कुछ अलग नहीं है। वो जिससे प्रेम करती हैं, जिसके साथ वो रहती हैं, भले वो उसके साथ पांच पांच छह छह साल तक रह चुकी हूं, भले वो उसके साथ दस दस साल तक रह चुकी हूं, आखिर एक दिन अब्दुल अपना रंग, जो असली उसका रंग है सियार का, वो जरूर दिखाएगा और वो दिखाता भी है। एक वीडियो सामने आई है जो कि देहरादून की है। वो महिला थाने गई है और थाने में जाकर रिपोर्ट दर्ज करवाती है और उसका कहना है कि उसके साथ, यानी कि उसके जो पति जो है, जिसका नाम है अब्दुल समद और इस महिला का नाम है पिंकी, इसके साथ वो बुरी तरीके से गाली गलौज करता है, उसे गंदी गंदी गालियां देता है, उसके बच्चों के सामने उसे मारता है, उसे पीटता है और उसके साथ बहुत ज्यादा बुरे तरीके से दुष्कर्म करता है। उसका यह भी कहना है कि उसकी बेटी और उसके जो बच्चा है छोटा सा, उसको भी छोड़ा नहीं जाता। उस महिला का यह भी कहना है कि उसके परिवार के खिलाफ भी बार बार गंदी गंदी गलीच बातें की जाती हैं। उस महिला का यह भी कहना है कि जो मेरा पति है, सो कॉल्ड जो पति है, वो बाहर की महिलाओं के साथ उसके अवैध संबंध हैं, यानी कि जहां जिस लड़की को उसको पसंद आती है उस लड़की का नंबर ले लेता है, उसके साथ अवैध संबंध बनाने की कोशिश करता रहता है और करता है, उनको फांसने की कोशिश करता है, उनके साथ कुछ ना कुछ गलत करने की कोशिश करता है। यानी कि ये मामला एक बार नहीं बहुत बार हो चुका है, तभी इस महिला ने कहा। अब ये जो वीडियो है इस महिला ने छुप कर अपने घर में बनाई है ताकि वो अपने अपने जो पति है उसके खिलाफ सबूत इकट्ठा कर सके कि उसने क्या-क्या किया है। इस वीडियो में आप साफ देख सकते हैं किस तरीके से ये वीडियो छुपाकर कैमरा बनाई गई है। इसमें साफ पता लगता है किस तरीके से पति अपनी महिला के साथ, यानी अपनी पत्नी के साथ किस तरह की जो बदतमीजी वाली जो लैंग्वेज होती है और किस तरीके से गाली गलौज कर रहा है, इस महिला को एक ना कहीं ना कहीं मारने की कोशिश भी कर रहा है।
जय श्री राम। आज हम रखे हैं थाना पटेल नगर इन बहन की इन्हीं की जुबानी व्यथा। हाँ दीदी, बताइए आप अपने बारे में।
जय श्री राम। मेरा नाम पिंकी है और मेरा हस्बैंड मुझे बहुत ज्यादा मारते हैं, मेरे साथ बदतमीजी करते हैं, गाली गलौज करते हैं और अफेयर इतना चला रखा, हर लड़की का नंबर ले आते हैं, उसको व्हाट्सअप करते हैं और मैं जब कुछ कहती हूँ तो फिर मुझे मारते धाड़ते हैं। मेरी बेटियों की भी इज्जत नहीं करते, किसी की भी इज्जत नहीं करते। नहीं ऐसे बदतमीज मोमडन से कभी जिंदगी में शादी ना करे, भले कुंवारी रह ले लेकिन कभी ऐसे गलत आदमी के हत्थे न चढ़े।
ये कलो ये वही दीदी हैं जिनके साथ मार पिटाई हुई थी सैलून में।
मैडम हस्बैंड तो तलाक ही बोल रहे हैं, कोई बात नहीं, अगर तलाक है तो तलाक ही सही, लेकिन मुझे अब इस आदमी के साथ नहीं रहना।
आपने तो तलाक भी बहुत आसान है, तीन बार बोल दो तलाक तलाक।
जी बिल्कुल मैडम, और इसी की धमकी देता है मैडम। मैं इस तलाक से अब नहीं डरती, अब मैं अपने बच्चों को खुद अपना उस पर पाल लूंगी, लेकिन मैं ऐसे गंदे आदमी के साथ नहीं रह सकता हूँ।
इस महिला के चेहरे की परेशानी बता रही है कि वो कितनी परेशान है। इस महिला का ये भी कहना है कि अब मैं अपने पति के साथ तो नहीं रह सकती, मैं अपने बच्चों को कैसे मर्जी पाल लूंगी। हम सभी जानते हैं कि जो महिलाएं अपना धर्म परिवर्तन करके इस तरह के व्यक्ति के साथ संबंध बनाती हैं या निकाह करती हैं, हम जानते हैं कि निकाह एक तरह की एक रीत होती है, यानी कि एक तरह का एक कॉन्ट्रैक्ट होता है जो कुछ ही समय तक होता है, या फिर ये कहें कि जब तक वो तलाक नहीं कहा जाता उसे तब तक का ही होता है। और निकाह में ऐसी कोई भी इस तरह की कोई जन्नती रूहानियत चीज नहीं होती जो मुसलमानों के हिसाब से ऐसी कोई चीज नहीं होती जिसके हिसाब से वो पूरी लाइफ एक दूसरे के साथ बिता सकते हैं या कोई और संबंध नहीं बना सकते हैं। तो इस तरह की जो चीजें हैं ये महिलाओं को कहीं ना कहीं फांसने के लिए की जाती हैं। जो हमारी बेचारी हिंदू महिलाएं हैं, जो हिंदू बेटियां हैं, वो इस तरह की चीजों में फंस जाती हैं। लेकिन जब उन्हें लगता है कि बहुत अति हो चुकी है और अब हमारा धर्म परिवर्तन भी करवा दिया गया है, हमारे साथ अति भी की गई है, तो मैं उन सबको यही कहूंगी कि अगर आपके साथ कुछ ऐसा गलत हुआ है तो आपका स्वागत है, आप वापस घर वापसी कर सकती हैं और आपको कोई नहीं रोक सकता। आपके ऊपर किसी तरह का कोई प्रेशर नहीं है। आप चाहें जब मर्जी चाहें, अगर आप सोचें कि आपके पेरेंट्स या आपका परिवार आपको नहीं अपनाएगा तो ऐसा भी नहीं है, क्योंकि अगर सच में आपके साथ कुछ गलत हुआ है, सच में कुछ ऐसा हुआ है जो आपकी मर्जी के खिलाफ आपके साथ किया जा रहा है, आपके पेरेंट्स को परेशान किया जा रहा है, आपके परिवार को, आपके बच्चों को परेशान कर रहा है, तो बेशक आप अपना उस परिवार को, उस व्यक्ति को जो आपके साथ गलत कर रहा है उसको छोड़कर वापसी अपनी उसी मूल धर्म में आ सकती हैं और खास तौर पे आप उस रिश्ते को भी तोड़ सकती हैं। ऐसा कोई कानून नहीं है जो महिलाओं के लिए ना बना हो। महिलाओं के लिए हर तरह का कानून बना हुआ है। ठीक है, मानते हैं कि जो मुस्लिम धर्म है उसके अंदर कहीं ना कहीं शरिया चलता है और उस हिसाब से वो अपने हर धर्म को अपनाते हैं, लेकिन संविधान नाम की भी कुछ चीज है हमारे देश में जिसके अनुसार महिलाओं को हर प्रकार का अधिकार है कि अगर उनके पास उनके ऊपर अत्याचार किया जा रहा है तो वो दिल खोलकर अपनी बात जुडिशियल सिस्टम के आगे बोल सकती हैं, बता सकती हैं और उनका उनका साथ दिया जाएगा। बाकी आप सबका जो भी कहना हो इस घटना पर कृपया करके अपने विचार कमेंट में जरूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री राम।